Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम groundwater के बारे में पढ़ेंगे। groundwater के बारे में क्यों पढ़ना है, पहला सवाल ये आता है। देखो तो यहां पे groundwater को आपको एक इंडिपेंडेंट सोर्स की तरह नहीं पढ़ना है या फिर एक इंडिपेंडेंट टॉपिक की तरह नहीं पढ़ना है। मैंने आपको चैप्टर की स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि आप जितने भी टॉपिक्स इस चैप्टर में पढ़ने वाले हो, हर टॉपिक को चैप्टर के साथ रिलेट करके पढ़ना। चैप्टर क्या है हमारा? Landforms and their evolution. अभी तक हमने क्या पढ़ा और चैप्टर में, तो मैंने आपको बताया कि हाँ, जैसे रनिंग वाटर, रनिंग वाटर क्या था, एक जियोमॉर्फिक एजेंट था और उस एजेंट से लैंडफॉर्म का बनना और बिगड़ना ये सारी चीजें तय हो रही थी। जैसे रनिंग वाटर जो है तो रनिंग वाटर क्या एलुवियल फैन भी बनाता है, रनिंग वाटर जो है तो वो क्या बनाता है, एक तरह से आप देखोगे तो वैलीज भी बनाता है, रनिंग वाटर जो है तो मियांडर्स भी बनाता है। रनिंग वाटर जो है वो लैंडफॉर्म को इन्फ्लुएंस कर रहा है, रनिंग वाटर से इवोल्यूशन हो रहा है landforms का, landforms का डिसइंटीग्रेशन हो रहा है, इरोजन हो रहा है, डिपोजिशन हो रहा है। अब आपको क्या करना है, वैसे ही groundwater को उसी रेफरेंस में देखना है कि groundwater जो है एक एजेंट की तरह है। नो डाउट groundwater एक रिसोर्स है, हम बचपन से पढ़ते आए हैं कि पानी जो है तो ट्यूबवेल वेल जो है जमीन खोदते हैं, पानी निकलता है नीचे से, एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। तो ये सारा निबंध नहीं लिखना है यहाँ पे, ठीक है। यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे हमें groundwater को फोकस किस चीज से करना है? Our focus is on the work of groundwater in the erosion of land masses and evolution of landforms. Is that clear? हमारा फोकस क्या है कि हम ये देखेंगे कि groundwater कैसे एक एजेंट का काम करता है in the evolution and in the कह सकते हैं erosion of landforms land masses. ठीक है, groundwater से कैसे लैंडफॉर्म बनते हैं, बिगड़ते हैं, कैसे उनमें इवोल्यूशन आता है। अब बहुत सारे बच्चे चकित हो गए होंगे, ठीक है, सरप्राइज हो गए होंगे कि groundwater भी क्या कोई लैंड सरफेस बनाता है। जी हाँ, मतलब आप जमीन के ऊपर जो सरफेस देखते हो, जो लैंडफॉर्म देखते हो, वो वहां तक तो ठीक है, जमीन के नीचे भी क्या होता है, अलग अलग तरह के landforms हैं और जमीन के नीचे कौन है, तो जमीन के नीचे groundwater है जैसे, ठीक है, आप ऐसा मत समझ लेना पाताल वाताल में लगे सर, तो जमीन के नीचे जो groundwater है तो वो जमीन के नीचे जो groundwater है वो भी क्या करता है, वहां पे कह सकते हैं इरोजनल डिपोजिशनल एक्टिविटीज को कंटिन्यूअसली परफॉर्म करता रहता है और उससे अलग अलग तरह के नीचे क्या बनते हैं, लैंडफॉर्म बनते हैं। बड़े इंटरेस्टिंग है। और ठीक है, छोटी क्लासेस में एक एक दो दो बार आपने शायद शब्द पढ़े होंगे वो, तो वो तब एक्सप्लेनेशन नहीं मिला था ना, अब अच्छे से दिल खोल के जानना है यहाँ पे। फाइन, तो हम वही देखने वाले कि ग्राउंड groundwater जो है वो कैसे इरोजन परफॉर्म करता है, कैसे इवोल्यूशन परफॉर्म करता है, कैसे इवोल्यूशन में हेल्प करता है of different landforms and land masses. Theme समझ में आ गई ना? तो how ground water performs erosional and depositional work. चलो कैसे परफॉर्म करता है, क्या परफॉर्म करता है, कौन कौन से लैंडफॉर्म है वो तो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन groundwater आखिर आखिर काम कैसे करता है वो यहां समझ लेते हैं। देखो तो the surface water percolates well when the rocks are permeable, ठीक है, thinly bedded and highly jointed and cracked. अब ये शब्द से डरना नहीं है। क्या कहा गया है यहां पे कि जैसे आप सरफेस है, एक ड्राइंग बनाता हूं मैं, ठीक है, गौर फरमाना थोड़ा सा इस पे। क्या होता है कि अब बारिश हुई ऊपर से, अब जब ऊपर से बारिश होती है तो यहां पे पूरा वाटर जो है वो आ गया, तो एक तो एजेंट वो अपना काम कर ही रहा है, रनिंग वाटर जो बह के जाएगा तो एक तरह से रिल्स वगैरह बनाएगा, वो तो अपना काम कर ही रहा है, लेकिन सारा पानी थोड़ी ना बह के निकल जाएगा। कुछ पानी क्या करता है, नीचे की तरफ परकोलेट कर जाता है, ठीक है, नीचे की तरफ क्या जाएगा, नीचे की तरफ बैठेगा कुछ पानी। इवोल्यूशन, एलुवेशन और इलुवेशन हमने पढ़ा था, कुछ कुछ ध्यान आ रहा है सॉइल में। ऐसे ही टॉपिक को ऐसे रिलेट करना है, अगर इस चैप्टर को इसी चैप्टर में पढ़ते रहोगे, बैठे रहोगे ना तो मजा नहीं आएगा, ठीक है। ध्यान करो थोड़ा सा, इलुवेशन एलुवेशन ये सारी चीजें पढ़ के आए थे हम। तो पानी जब क्या होता है, नीचे जाता है, परकोलेट करता है। अब परकोलेट पानी कहां करेगा, मान लो कि रॉक बहुत हार्ड रॉक है, एक तरह से कह सकते हैं कि इग्नियस रॉक है जो बिल्कुल भी परमिएबल नहीं है, बिल्कुल भी क्या है, पानी को नीचे नहीं जाने दे रही है, तो वहां तो पानी नीचे जाएगा ही नहीं, जैसे चट्टानों पे से पानी पूरा बह जाता है। लेकिन अगर क्या होता है, if rocks are permeable, thinly bedded, bedded मतलब समझा देता हूं मैं आपको, जैसे अलग अलग बेडिंग होती है, ठीक है, बेडिंग हम बिस्तर पे भी लगाते हैं ना, तो अलग अलग बेडिंग मतलब क्या होता है, अलग अलग लेयर्स होती है, अलग अलग सेडिमेंट्री लेयर्स होती है, किसमें, सॉइल प्रोफाइल में, तो वो बेडिंग की बात की जा रही है। तो जहां पे थिन बेडिंग रहेगी तो पानी क्या है, एक बेडिंग से दूसरी बेडिंग में आराम से खिसक जाएगा। बेडिंग बहुत थिक रहती है तो क्या होता है, पानी को नीचे परकोलेट करना मुश्किल हो जाता है। फाइन, तो ऐसे क्या होता है, परमिएबल रॉक जहां होगी, जहां थिनली बेडेड और highly jointed and cracked rocks होगी, ठीक है। हाईली जॉइंटेड मतलब क्या, जॉइंटेड यहां जुड़ा हुआ नहीं, जॉइंटेड मतलब टूटा हुआ, जैसे जॉइंट्स पे क्या कहते हैं कि रॉक में जॉइंट्स डेवलप हो जाते हैं, बेंड वगैरह होती है ना रॉक, तो वहां पे टूट जाती है। तो जहां से रॉक में जॉइंट्स होंगे, क्रैक्स होंगे, पानी आराम से नीचे सीप कर जाएगा। फाइन, तो इस तरह से पानी नीचे परकोलेट कर गया, यहां तक समझ में आया। फिर क्या होता है, after vertically going down to some depth, पानी ऊपर से तो परमिएबल मेम्ब्रेन थी, परमिएबल कह सकते हैं रॉक थी, तो नीचे क्या हो गया, परकोलेट कर गया थोड़ा सा नीचे। अब ये वर्टिकली जा रहा है ऐसे देखोगे तो आप, ठीक है, वर्टिकल मूवमेंट हो रही है ना ये, इसको वर्टिकल कहेंगे, इसको हॉरिजॉन्टल कहेंगे। तो पानी जब वर्टिकल मूवमेंट करता है ना, तो the water under the ground flows horizontally through the bedding planes, joints और थ्रू द मटेरियल्स थेमसेल्व्स। अब एक लेवल तक तो वो वर्टिकली नीचे आता है, उसके बाद में अब क्या होगा कि मान लो यहां पे जो बेडिंग है, ठीक है, यहां पे जो लेयर है वो क्या है, वो हार्ड रॉक है एक तरह से, वो क्या कर देगी, वो पानी को और नीचे परमिए, नीचे कह सकते हैं परकोलेट नहीं करने देगी। तो अब वो पानी जो वर्टिकली अभी तक मूव करते आया था, उसने बोला ऐसे नहीं तो ऐसे सही, ठीक है, तो वो क्या करने लगेगा, अब हॉरिजॉन्टली मूव करने लगेगा। आया ना समझ में, वो पानी हॉरिजॉन्टली मूव करने लगेगा। तो हॉरिजॉन्टली कैसे मूव करेगा, the water under the ground flows horizontally through the bedding planes. उसने क्या बोल दिया कि इस बेडिंग प्लेन के नीचे मैं परकोलेट नहीं कर सकता हूं, लेकिन इस बेडिंग प्लेन के ऊपर जो कह सकते हैं क्या है, जो एक और दूसरी बेडिंग है जो कि सॉफ्ट है रिलेटिवली, ठीक। ये पॉइंट अच्छे से समझ लेना, जो हार्ड मटेरियल रहेगा, हार्ड रॉक्स रहेगी, वो नहीं परकोलेट करने देगी, तो पानी वर्टिकली ऐसे सॉफ्ट बेडिंग में मूव करेगा, ठीक है। आप फिर क्या देखोगे आगे, तो जॉइंट्स और through the material themselves. Material themselves मतलब क्या है कि अगर मान लो जैसे रेत होती है, तो आपने देखा ना कभी कभी रेत में पानी जो है तो रेत के थ्रू ही निकल जाता है, क्योंकि स्पेस मिल गई तो पानी जो ऊपर आपको पता नहीं चलेगा, नीचे अंदर रेत में से पानी बहता हुआ निकल जाता है। हमने अधिकतर ऐसा करा है कि मिट्टी के घर बनाते तो नीचे अंदर रेत गीली मिलती थी हमें, क्यों? क्योंकि वो पानी नीचे से मूव कर जाता है।
देखा है कभी ये? तो उस तरह से क्या है कि या तो मटेरियल में ही पानी मूव कर रहा होगा या फिर जो ऊपर वाला बेडिंग प्लेन है उसमें पानी हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा होगा। तो पानी की एक हॉरिजॉन्टल मूवमेंट स्टार्ट हो गई, ठीक। अब आगे क्या होता है, this is down, it is this downward and horizontal movement of water which causes the rocks to erode. और अब जब आप देखोगे कि पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है, नीचे अंदर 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 जा रहा है, तो कहीं ना कहीं अब जा, जा रहा है, रास्ता बना रहा है, तो वो चीजों को इरोड करेगा, रॉक्स को तोड़ेगा, फोड़ेगा, ये सारी चीजें भी करेगा। तो बहुत डिटेल में जा रहे हैं, आशा करता हूं सारी चीजें समझ में आ रही है। तो आपने अब क्या सीखा इतने में कि हाँ सर groundwater जो है, हम तो सोचते थे नीचे अंदर बैठा रहता होगा चुपचाप, लेकिन वो क्या करता है, वो पानी जब परकोलेट करता है, वर्टिकली मूव करता है, हॉरिजॉन्टली मूव करता है, तो ये जो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल मूवमेंट होता है ना, उससे क्या होता है, रॉक्स का इरोजन होता है। और जो रॉक्स का इरोजन हुआ उससे क्या होगा, लैंडफॉर्म बदलेंगे। तो आया मजा, ठीक है। यहां पे आप देख रहे हो कि हाँ groundwater भी क्या कर रहा है, एक तरह से landforms के इवोल्यूशन में, उसके इरोजन में, उसके डिपोजिशन में एक एक्टिव रोल प्ले कर रहा है। सोचा नहीं था ना अभी तक, अब पढ़ लिया आपने। चलो तो यहाँ पे मतलब ये तो वाटर साइकिल है थोड़ा सा, लेकिन आपको ऐसे समझ में आ जाएगा जैसे वाटर साइकिल में आप ये पानी आता है तो नीचे परकोलेट करता है, ये पानी नीचे परकोलेट करता है तो जमीन रहेगी, लेकिन एक लेवल पे आके groundwater अपने आप को वहां पे स्टोर कर लेगा। अब ये मान, मान लो ये पानी क्या होता है कि कल को और आगे इरोड करते हुए जाता है, यहाँ निकल आता है, तो यहाँ से वापस इवापोरेट हो जाएगा, तो एक टनल टाइप से बन जाएगी, केव्स बन जाती है ऐसे अंदर। अभी सब पढ़ेंगे हम आगे एक एक करके कि लैंडफॉर्म कौन कौन से बनाता है वो, क्लियर। अब जैसे अगर हम ये देखें ना कि groundwater जो है तो फिजिकल और mechanical removal of material is insignificant in developing landforms. Ground water no doubt आपने क्या देखा है कि रॉक्स को इरोड करता है, लेकिन हर रॉक को इरोड नहीं करेगा वो। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, समझ लेना। यहां से मतलब थीम चेंज होती थोड़ा सा। आपने ये तो देख लिया कि हाँ groundwater कैसे इरोजनल डिपोजिशनल वर्क परफॉर्म करता है, कैसे लैंडफॉर्म बनाता है, उन्हें इन्फ्लुएंस करता है, लेकिन ये पॉइंट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जानना कि हर तरह की रॉक को groundwater इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है, ठीक। तो तो फिजिकल और मैकेनिकल रिमूवल जो groundwater से होता है, जो पानी बह के जाता है या फिर वो केमिकल चेंजेस होते हैं पानी के चलते, क्या होता है कि कुछ रॉक्स तो मिल जाएगी, सॉल्यूबल होगी तो मिल जाएगी, लेकिन अगर क्या बोल रहा हूँ हार्ड रॉक है जो पानी को नीचे परकोलेट तक नहीं करने देगी, तो वो पानी उसका क्या बिगाड़ लेगा groundwater, स्पीड भी नहीं है groundwater के पास में, फाइन। तो उस तरह से क्या है कि फिजिकल और mechanical removal of material is insignificant in developing landforms. तो जो डेवलपिंग landforms हैं, डेवलपिंग लैंडफॉर्म समझते हैं आप क्या होता है कि डेवलपिंग लैंडफॉर्म एक तरह से आप देख लो क्या है कि कोई इग्नियस रॉक का सरफेस है पूरा, ठीक है, जो बहुत हार्ड है, तो उन landforms में उतना कोई मेजर चेंज नहीं आएगा groundwater से, ठीक है। तो मेजर चेंज कहां आएगा, ये पॉइंट ध्यान रहेगा ना कि हर तरह के लैंडफॉर्म को नहीं बदल सकता है groundwater, लेकिन in rocks like limestones, dolomites which are rich in calcium carbonates, ये जहां पे चूना है, ठीक है, तो ये लाइमस्टोन हो गया, लाइमस्टोन के बाद में डोलोमाइट्स वगैरह हो गया। तो इन रॉक्स में आपको क्या देखने को मिलेगा? कैल्शियम कार्बोनेट देखने को मिलेगा। अब ये क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो पानी वानी के साथ में मिक्स हो सकता है, सॉल्यूबल है, ठीक है। तो अब क्या होगा, groundwater जो ने बोला हाँ ये हमारी आ, कह सकते हैं बिरादरी का इंसान है, इसको मिलाते हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो सॉइल्स रहेगी, इस तरह की जो रॉक्स रहेगी, जैसे लाइमस्टोन हो गया, डोलोमाइट्स हो गया, तो वहां पे आपको groundwater के कारण एक एक्टिव चेंज देखने को मिलेगा लैंडफॉर्म में। क्लियर हुआ? ठीक है। तो the surface water as well as ground waters through the chemical processes of solution and precipitation deposition develops variety of landforms. तो इन रॉक्स में क्या होता है, groundwater जो होता है, तो groundwater, groundwater कह लो या फिर सरफेस वाटर जो होता है, तो वो क्या करता है, एक एक्टिव आपको चेंज देखने को मिलेगा लैंडफॉर्म में, ठीक है। Process, chemical process of solution and precipitation deposition. तो ये दो प्रोसेस बताई गई है, एक तो वो पानी जाके मिल जाता है और ऊपर जब बारिश से आता है तो वो क्या करता है, चेंज लाता है। तो इस तरह से groundwater जो है वैरायटी ऑफ landforms को जन्म देता है। कब वैरायटी ऑफ landforms को जन्म देता है? जब वो रॉक्स उस नेचर की होती है जहां पे groundwater इन्फ्लुएंस कर सके लैंडफॉर्म को। क्लियर? अब जो टोपोग्राफी बनती है ना, और या फिर कह सकते हैं जो landforms इन्फ्लुएंस होते हैं इस तरह से groundwater से, उन landforms को पता है क्या कहा जाता है? कार्स्ट टोपोग्राफी कहा जाता है। कार्स्ट टोपोग्राफी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है तो ये समझ लो पहले कि एनी लाइमस्टोन और dolomitic region showing typical landform produced by the action of ground water through the process of solution and deposition is called karst topography. तो वो प्रोसेस जो भी मतलब सॉल्यूशन पानी मिल रहा है या फिर पानी जो है आप सेडिमेंट्स को डिपॉजिट करवा दे रहा है, groundwater की बात करें स्पेसिफिकली, तो groundwater के कारण क्या होता है, जब लाइमस्टोन और डोलोमेटिक रीजन में चेंज आते हैं और जो टोपोग्राफी बनती है उसे कार्स्ट कहा जाता है, कार्स्ट टोपोग्राफी। और एक कार्स्ट टोपोग्राफी का नाम कहां से निकल के आया पता है? अब जैसे देखोगे ये इटली है, ठीक है, इटली के आजू बाजू में पूरा बाल्कन रीजन है। टेंथ क्लास में अगर सोशल साइंस थोड़े अच्छे से पढ़ी थी हिस्ट्री हिस्ट्री तो ध्यान होगा, बाल्कन रीजन ध्यान आया जो आपस में लड़ते थे, विस्फोटक जोन। तो बाल्कन रीजन में यहाँ पे जो पूरा का पूरा कास्ट, इस कार्स्ट रीजन कहते हैं इसी को। तो कार्स्ट रीजन में जैसी टोपोग्राफी है ना, वो टोपोग्राफी लाइमस्टोन वगैरह जो है वहां की जो सॉइल है उसमें जो अलग अलग तरह के आपको सिंक पूल्स देखने को मिलेंगे, सब कुछ देखने को मिलेगा। तो वहां की टोपोग्राफी को देखते हुए वर्ल्ड में जहां पे भी groundwater से लाइमस्टोन और डोलोमाइटिक रीजन में landforms क्रिएट होते हैं उन्हें कार्स्ट टोपोग्राफी कहा जाता है। कार्स्ट रीजन ये है और इसी यहां से नाम पड़ा है पूरा। ये सारी कार्स्ट टोपोग्राफी जो जैसे शैलो होल हो गया, सिंक होल हो गया, ठीक है, उसके बाद में जैसे वैली सिंक हो गया, ये पिलर्स वगैरह, तो ये सब कुछ क्या करेंगे हम वन बाय वन करके आगे पढ़ते जाएंगे एक एक करके। तो मैंने आपको ये बता दिया हाँ कि groundwater कैसे काम करता है, ये समझ में आ गया ना। अब groundwater से लैंडफॉर्म इंफ्लुएंस तो होते हैं, इवॉल्व तो होते हैं, कौन कौन से landforms हैं वो सब्सिक्वेंटली हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो डिपोजिशन से भी होते हैं और इरोजन से भी होते हैं। तो groundwater के चलते जो इरोजनल landforms बनते हैं, groundwater के चलते जो डिपोजिशनल landforms बनते हैं, उन्हें एक एक करके समझते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंपॉर्टेंट चीज सुन लो, Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.